नमस्कार, आप देख रहे हैं देश रोजाना और मैं किरण शर्मा। दिन भर की कुछ खास सुर्खियों के साथ बुलेटिन में बात करेंगे हरियाणा की ताजा खबरों की।
बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी में मालगाड़ी ने कंचनजंगा एक्सप्रेस को पीछे से मारी टक्कर। हादसे में अब तक आठ की मौत। बंगाल की सी एम ममता बनर्जी सहित रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने हादसे पर जताया शोक। बी जे पी ने केजरीवाल सरकार के खिलाफ खोला मोर्चा, लगातार दूसरे दिन मटका फोड़ प्रदर्शन। दिल्ली में गहराते जल संकट को लेकर भाजपा ने मोर्चा खोल दिया है। दिल्ली जल संकट काफी तेजी से गंभीर रूप लेता नजर आ रहा है। भाजपा इस जल संकट को केजरीवाल सरकार की लापरवाही और जल बोर्ड का भ्रष्टाचार करार दे रही है। इसी कड़ी में आज भी भाजपा के सभी सांसदों ने अपने अपने क्षेत्रों में कार्यकर्ताओं के साथ विरोध प्रदर्शन किया। मोतीनगर विधानसभा क्षेत्र में नई दिल्ली से भाजपा सांसद बांसुरी स्वराज के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ता हाथों में तख्तियां लेकर अरविंद केजरीवाल की इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। प्रदर्शन के दौरान भाजपा सांसद बांसुरी स्वराज ने क्या कहा, सुनिए।
कहते हैं नियत हो तो नियति भी बदलती है। बहुत विनम्रता से कहूंगी कि केजरीवाल सरकार की नियत ही नहीं है काम करने के लिए, इसलिए दिल्ली की नियति बन गया है प्यासा मरना। एक दशक से केजरीवाल सरकार यहाँ पर सत्ता भोग रही है, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी और उनकी सरकार ने कुछ नहीं करा है। दिल्ली जल बोर्ड का पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, एक एक पाइपलाइन चरमराती हुई स्टेट में है, और इसलिए क्योंकि कोई मरम्मत इन्होंने करी नहीं है। दिल्ली में इलीगल टैंकर माफिया को केजरीवाल सरकार ऐसा लगता है कि प्रोत्साहित कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने भी केजरीवाल सरकार को लताड़ते हुए पूछा कि इलीगल टैंकर माफिया के ऑपरेशन के लिए आपने क्या किया? कुछ नहीं किया। दिल्ली में वाटर वेस्टेज होती है, चालीस परसेंट से ज्यादा पानी ऐसे ही बह जाता है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने पूछा आपने क्या किया? कुछ नहीं किया। माननीय मंत्री आतिशी जी को यदि प्रेस वार्ताओं से फुर्सत मिले तभी तो वो ग्राउंड पर आकर काम करे। एक बात जरूर कहना चाहूंगी, दिल्ली जल बोर्ड दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है। दिल्ली की जनता को पानी पहुंचाने की पूरी जिम्मेदारी केजरीवाल सरकार की है, लेकिन ये अपनी जिम्मेदारी छटक कर केवल दोषारोपण करते हैं। आपके माध्यम से बोलना चाहूंगी माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को, माननीय मंत्री आतिशी जी को और केजरीवाल सरकार को, आपकी जवाबदेही बनती है, दिल्ली को पानी दीजिए।
झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़, चार नक्सली ढेर। जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में एक आतंकी ढेर।
झारखंड के सीएम चंपई सोरेन का बड़ा ऐलान, किसानों को दो लाख रुपए तक का लोन होगा माफ। मुख्यमंत्री ने कहा कि उनकी गठबंधन सरकार किसानों के दो लाख रुपए तक के कृषि ऋण यानी एग्रीकल्चर लोन माफ और फ्री बिजली कोटा को बढ़ाकर दो सौ यूनिट करेगी। इसके लिए उन्होंने बैंकों से प्रस्ताव पेश करने को कहा है। उत्तर प्रदेश बुलंदशहर के सिकंदराबाद में दवा फैक्ट्री में लगी भीषण आग, पुलिस ने आसपास के इलाके को खाली कराया। घटना की सूचना मिलने के बाद दमकल विभाग की कई गाड़ियों को मौके पर पहुंची, किसी के हताहत होने की सूचना नहीं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने तीन विकेट से जीता मुकाबला, आयरलैंड को हराया। भूपेंद्र यादव को बनाया गया महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव का प्रभारी, अश्विनी वैष्णव बने सह प्रभारी। बकरीद पर चढ़े सोने के दाम, देश में चौबीस कैरेट वाले दस ग्राम सोने की कीमत बहत्तर हजार छह सौ नब्बे रुपये, वहीं बाईस कैरेट के लिए पैंसठ हजार आठ सौ तीस रुपये बना रहा। वहीं चांदी की रिटेल कीमत नब्बे हजार नौ सौ रुपये प्रति किलोग्राम बनी रही। कंचनजंगा एक्सप्रेस हादसे पर लालू यादव ने किया ट्वीट, पूछा सवाल, देश में लगातार हो रहे रेल हादसों का जिम्मेदार कौन। रूस ने चौबीस घंटे में I S I S आतंकियों से छुड़ाए गार्ड्स, स्पेशल फोर्स ने चलाया ऑपरेशन, जेल की खिड़की तोड़ बंधक बनाए गए थे जेल अधिकारी। जापान में फैला मांस खाने वाला बैक्टीरिया, इससे अड़तालीस घंटे में मौत, नौ सौ सतहत्तर केस मिले। बीमारी की शुरुआत खराश और सूजन से होती है। रेणुका स्वामी को हत्या से पहले इलेक्ट्रिक शॉक देकर किया गया टॉर्चर, पोस्टमार्टम रिपोर्ट से हुए दिल दहला देने वाले खुलासे। कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री इन दिनों एक बड़े विवाद के केंद्र में है। रेणुका स्वामी की हत्या के मामले में जांच कर रही पुलिस ने बताया कि उसने दर्शन की करीबी मित्र एक्ट्रेस पवित्रा गौड़ा को आपत्तिजनक मैसेज भेजे थे। इस बात से नाराज दर्शन ने रेणुका स्वामी के नाम की सुपारी दी और उसकी हत्या करवा दी। पुलिस ने इस मामले में दर्शन और पवित्रा समेत सत्रह लोगों को अरेस्ट किया है।
यह थी अब तक की कुछ खास खबरें। अब नजर डालते हैं haryana की ताजा खबरों पर।
haryana में faridabad के सेक्टर छप्पन स्थित आशियाना फ्लैट्स में मिठाई खिलाकर पति ने किया पत्नी का मर्डर, गुस्से में चुन्नी से घोटा गला, दूधिया ने आकर दरवाजा पीटा तो बच्चों ने किया खुलासा। haryana विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा के पदाधिकारी नियुक्त, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान प्रदेश प्रभारी, वहीं पूर्व सीएम विप्लव देव को बनाया सह प्रभारी। haryana के पानीपत में इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाने के बाद युवक ने किया सुसाइड, लिखा बेवफा पत्नी को मेरी शक्ल ना दिखाना, कमरा लॉक कर लगाया फंदा। युवक पत्नी के मायके जाने से था परेशान। हिसार में धूमधाम से मना ईद का पर्व, मल्लापुर मस्जिद में पहुंचे कई गांव के लोग, नमाज अता कर मांगी समृद्धि की दुआ।
हिसार में बांस अनाज मंडी से एक सौ तीस कट्टे गेहूं चोरी, दो दुकानों के बाहर रखे हुए थे, सी सी टी वी में कैद हुए संदिग्ध। रोहतक में दो पक्षों में जबरदस्त विवाद, युवक पर जानलेवा हमला, एक पक्ष ने दूसरे पर की फायरिंग, आरोपी की पकड़कर की जमकर पिटाई। रोहतक के गांव बोहर में युवक पर जानलेवा हमला करने का मामला सामने आया। विवाद वाहनों की साइड को लेकर शुरू हुआ था, जिसके बाद आरोपियों ने फायरिंग शुरू कर दी। इस फायरिंग में पीड़ित बाल बाल बच गया। वहीं इस दौरान एक आरोपी युवक को पकड़कर भीड़ ने जमकर पीटा। रेवाड़ी में सूरजपाल अम्मू के खिलाफ उठा गुस्सा, गुर्जर जाट समाज ने पंचायत कर केस दर्ज करने की मांग, एक सप्ताह का दिया अल्टीमेटम। हरियाणा में राजपूत करनी सेना से जुड़े सूरजपाल अम्मू द्वारा जाट और गुर्जर समाज को लेकर दिए विवादित बयान को लेकर रेवाड़ी जिले में गुर्जर जाट समाज में गुस्सा फूट गया है। आज बड़ी संख्या में दोनों समाज के लोग बवाल में एकत्रित हुए और एक पंचायत की गई। हरियाणा के छह जिलों में आज लू का रेड अलर्ट, बारह शहरों में पारा पैंतालीस पार। वहीं उन्नीस जून से कुछ इलाकों में प्री मानसून की बारिश होगी शुरू।
यह थी देश दुनिया खबरों के साथ हरियाणा की ताजा खबरें। कल फिर मुलाकात होगी, जब तक ले देखते रहिए देश रोजाना। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए देश रोजाना का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही देश रोजाना की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।